श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। 16 अगस्त को है अधिक मास की अमावस्या, यानी अधिक मास का समाप्ति वाला दिन है। जी हाँ, अधिक मास का आखिरी दिन है। साथ में उसी दिन सावन का महीना फिर से शुरू होने जा रहा है। तो अधिक मास के पूर्ण पूरे होने का दिन और सावन महीने के फिर से शुरू होने का दिन है। ऐसे मिलन संजोग पर गुरुजी ने करने के लिए विशेष उपाय बताया है। गुरुजी ने कहा है जैसे कि मेहमान जब हमारे घर में रहते हैं और घर से जब आखिरी दिन वापस जाते हैं तो हमें कुछ ना कुछ देकर जाते ही जाते हैं। तो वैसे ही अधिक मास का पूरा दिन होने जा रहा है, उस दिन महादेव की कृपा हम पर बहुत ज़्यादा होगी और हम बाबा से जो कुछ भी मांगेंगे दिल से, बाबा वह मनोकामना आपकी पूरी करेंगे ही करेंगे। तो यह विशेष दिन है। इस विशेष दिन घर के प्रत्येक व्यक्ति को कोई ना कोई उपाय तो करना ही करना है अपने मनवांछित फल की प्राप्ति के लिए। और साथ में आपको इस वीडियो को इतना फैलाना है कि सभी लोग इस उपाय को कर सके, क्योंकि यह बहुत विशेष दिन है, ऐसे आसानी से यह दिन मिलता नहीं है। अब अधिक मास कब लगेगा फिर तब मौका मिलेगा आपको। तो अधिक मास के पूरे होने का दिन है 16 अगस्त। उस दिन पूरे दिन भर में आपको जब समय मिले आप उपाय अवश्य कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है Moditi official चैनल पर। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। और हाँ, कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा और बताइएगा कि 16 अगस्त को जो गुरुजी कांवड़ यात्रा निकाल रहे हैं उसमें शामिल होने कौन-कौन सीहोर कुबेरेश्वर धाम जा रहे हैं। पहला उपाय, यह उपाय अगर आपने कर लिया तो फिर आपको आगे कोई उपाय करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। इस उपाय को कर लेने मात्र से महादेव की इतनी कृपा बरसेगी कि आप जिस भी कामना के लिए यह उपाय करोगे, महादेव झोली पसार के मनी आप प्रणाम करोगे बाबा को, बाबा आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी कर ही देंगे, कुबेर का भंडार भर ही देंगे। तो बहुत परेशान हो, दुख समाप्त नहीं हो रहा है, तकलीफ में चल रहे हो, धन की कमी है, रोग है, बीमारी है, कोई ऐसा समय संकट है जो टल नहीं रहा है, तो आप करें इस उपाय को। कोई भी दिल की अभिलाषा है, विवाह नहीं हो रहा है या बिजनेस स्टार्ट नहीं कर पा रहे हो, खुद का मकान नहीं खरीद पा रहे हो, तो आप इस उपाय को किसी भी मनोकामना के लिए कर सकते हो। करना कैसे है देखिए, आपको लेना है दो लोटे जल। जी हाँ, दो लोटे जल लेना है। साथ में हमें लेना है एक कनेर का पुष्प। जी हाँ, कनेर का पुष्प अवश्य लीजिएगा, एक दिन पहले ही इकट्ठा करके रख लीजिएगा। एक कनेर का पुष्प, दो लोटे जल, यह लेकर आपको जाना है शिवालय। अब कैसे पहुंचोगे तो गुरुजी ने कहा है आपको सीधे और उल्टे दोनों हाथ में लोटे पकड़ना है, पर घर से मंदिर दूर है तो फिर कैसे लेकर जाओगे? तो क्या करो, एक बॉटल में पानी भर लो और दो लोटे घर से लेकर जाओ, एक कनेर का पुष्प लेकर जाओ। मंदिर पहुंचकर दोनों लोटे को पहले जल से भर लो।
और ले लीजिए एक कनेर का पुष्प। महादेव के सम्मुख बैठकर सबसे पहले आपको दोनों लोटे का जल शिवलिंग के ऊपर एक ही धारा में समर्पित करना है। धारा टूटे ना, इस बात का ध्यान रखें। दोनों हाथों से एक ही धारा में बाबा को देखते हुए, मंत्र का उच्चारण करते हुए, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए एक ही धारा में जल समर्पित कर दीजिए। जब आप पूरा जल समर्पित कर दो, जैसा वीडियो में दिख रहा है, पूरा जल समर्पित कर दो, फिर उसके बाद एक कनेर का पुष्प शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दीजिए। जो डंडी होगी फूल की, वो जहाँ बैठे हो आपसे विपरीत ओर रखना। इस उपाय को घर का प्रत्येक व्यक्ति करे और करना जरूर है। करते ही आप देखिएगा आपके सारे मार्ग खुल जाएंगे, आपकी मनोकामनाएं बहुत ही जल्दी पूरी हो ही जाएगी। दूसरा उपाय, यह उपाय है अगर आपके पूर्वज कहीं भटक रहे हैं तो उन्हें तो मुक्ति मिलेगी मिलेगी, साथ में आपको पितृ दोष लगा हुआ है या ऐसा हमें लग रहा है कि हमारे पितृ हमसे रुष्ट तो नहीं हो गए हैं। कभी-कभी ऐसा रहता है हमारी कुंडली में पितृ दोष रहता है, जिसके कारण हमें संतान प्राप्ति नहीं हो पाती है, हमारे बच्चों का विवाह नहीं हो पाता है, नौकरी नहीं लग पाती है, घर में लड़ाई झगड़े कलेश होता रहता है। तो अगर ये सब समस्या आपके सम्मुख आ रही है तो हो सकता है कहीं ना कहीं आपकी कुंडली में पितृदोष है। तो आपको क्या करना है, देखिए, आपको अधिक मास की अमावस्या के दिन आपको शाम के समय प्रदोष काल के समय, जी हाँ, शाम के समय प्रदोष काल के समय एक आपको लंबी बाती का घी का दीपक तैयार करना है। जी हाँ, लंबी बाती घी का दीपक तैयार करें और उस दीपक को आपके घर के आसपास जहाँ भी कुआं, बावड़ी, जलाशय हो, जी हाँ, कुआं, बावड़ी, जलाशय जहाँ पर भी हो, वहाँ पर आपको दक्षिण दिशा की ओर बाती का मुख कर कर दीपक को प्रज्वलित कर देना है। जी हाँ, बाती का मुख किधर रखना है? दक्षिण दिशा की ओर रखना है। झोली पसार कर आपको प्रणाम करना है, अपने पूर्वजों का स्मरण करना है। यह उपाय आपको नदी, तालाब, जलाशय के पास करना है। पर अगर बारिश का मौसम है, नदी तालाब जलाशय पूरे भरे रहते हैं, ऐसी स्थिति में आप क्या करें, या तो पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक प्रज्वलित कर दें, और पीपल के वृक्ष के नीचे भी नहीं कर पाओ तो अपने ही घर के मटके परिंडे के पास आप अपने पितरों का स्मरण करते हुए दक्षिण दिशा की ओर बाती का मुख रखते हुए दीपक को प्रज्वलित कर दीजिए। यह विशेष उपाय अमावस्या का है। यह उपाय करके देखिए, आपके पूर्वज प्रसन्न होंगे और आपको अच्छा आशीर्वाद देके जाएंगे। दूधो नहाओ पूतो फलो। तीसरा उपाय, यह एकदम नया उपाय है। देखिए, आपने देखा होगा हर मंदिर हम शिवालय दर्शन करने जाते हैं तो कोई ना कोई नंदी जी के कान में अपनी मनोकामना तो बोलता ही बोलता है। आपने देखा भी होगा, दर्शन भी किए होंगे कि नंदी जी के कान में कुछ ना कुछ व्यक्ति बोलता है। पर गुरुजी ने बताया है हाल ही में जो parthiv_shivpuran कथा है कि अगर आपकी कोई मनोकामना और आप चाह रहे हैं कि नंदी जी जल्दी पूरी कर दे, बाबा से बोल दे नंदी जी, तो आपको इस तरीके से नंदीश्वर के कान में बोलना है। उसका भी एक तरीका होता है कान में बोलने का। तो वह तरीका क्या है?
अगर आप इस तरीके से नंदी के कान में बात बोल देते हैं तो वह बात सुयसा माता तक पहुंचती है, क्योंकि नंदी जी के कानों के पास सुयता सुयशा माता का वास होता है और जो बात हम नंदी जी के कान में बोलेंगे वो सुयसा माता माँ पार्वती को कहेंगे और माँ पार्वती महादेव को कहेंगे और महादेव माँ पार्वती की बात टालेंगे नहीं। तो कैसे कहेंगे? आपको लेना है एक बेलपत्री और बेलपत्री की जो पत्ती, ऊपर वाली पत्ती की डंडी होती है, उस डंडी को आपको कैसे पकड़ना है? तो गुट, अपना अंगूठा और चीटी उंगली के पास वाली उंगली, जी हाँ, आपका अंगूठा और चीटी उंगली के पास वाली उंगली से उस पत्ती के नीचे वाले इस जगह पर आपको स्पर्श करना है, पकड़ना है और पकड़कर नंदीश्वर के पास, नंदीश्वर को स्पर्श कराते हुए फिर आपको नंदी जी के कान में अपनी मनोकामना को बोल देना है। जी हाँ, नंदी जी के कान में अपनी बात को बोलिएगा और बोलकर उस बेलपत्री को आपको माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करते हुए आ जाना है। यह विशेष उपाय है, करके देखिए। नंदीश्वर के कान में बोलेंगे, सुयसा माता माँ पार्वती को बोलेंगे, आपके जीवन में कितनी भी तकलीफ क्यों ना हो, कोई मनोकामना हो, करके देखिए, एक ही बार करेंगे और मनोकामना आपकी बहुत जल्दी पूरी हो ही जाएगी। ये वीडियो पसंद आए, थोड़ी बहुत भी उपयोगी रहे तो और लोगों को तो ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि अधिक मास की अमावस्या है, मौका बार बार नहीं मिलेगा। सभी को फल प्राप्त हो, सभी को लाभ प्राप्त हुए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।